Hello friends, welcome back to my channel A C H S techno. आज का हमारा टॉपिक है नॉइज़। नॉइज़ से हमें कैसे प्रोटेक्शन करना है, हेवी नॉइज़ है तो हमें कैसे प्रोटेक्शन करना है, हेवी नॉइज़ के हेल्थ इम्पैक्ट क्या है, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। हमारे कारखानों में या हमारे आजू बाजू में, सराउंडिंग में, रास्ते पे हम लोग आते जाते हैं, वहाँ पे जो अनवांटेड साउंड रिलीज़ होता है या अनवांटेड साउंड होता है, वो हमारे शरीर पे विविध प्रकार के परिणाम करता है। हम काम करते समय जो कम्युनिकेशन करते हैं, संदेश देते हैं, जॉब परफॉर्म करते हैं, उसकी वजह से हमारा काम हैम्पर होता है, जिसके लिए हेवी नॉइज़ कारणीभूत होता है। हेवी नॉइज़ की वजह से परमानेंट ईयरिंग लॉस हो सकता है, परमानेंटली हमारी सुनने की क्षमता कम हो सकती है। उसके लिए हमें हमारे कारखानों में या कार्यस्थल पे विविध प्रकार के Ear plug और Ear muff आते हैं, उसका PPE का इस्तेमाल करना चाहिए। हमारे कारखानों में कार्यस्थल पे बहुत सी बार विजिटर लोग, ऑडिटर लोग या कोई नए लोग आते हैं, तो उन्हें आइडेंटिफिकेशन के करने के लिए हमें वहाँ पे high noise area, hearing protection ऐसा कॉशन सिंबल डिस्प्ले करना ज़रूरी है, जिसकी वजह से वो लोगों को अवेयरनेस आता है या उन्हें पता चल जाता है कि कौन से लोकेशन पे जाने के वक्त Ear plug का यूज़ करना चाहिए, Ear muff का यूज़ करना चाहिए। हेवी नॉइज़ की वजह से हमारे कान में दर्द होता है, जैसे कि आप देख रहे हैं किसी शादी समारोह में डीजे का साउंड चल रहा है और आप ज़्यादा सुनते हो तो कान में दर्द होने लगता है, कान में रिंगिंग जैसा साउंड आने लगता है और इससे हमारी मानसिक स्थिति भी ख़राब हो सकती है, जिसकी वजह से कार्य करते समय हमारे कार्यस्थल पे हमारे साथ दुर्घटना हो सकती। हम जिस कार्य क्षेत्र में कारखाने में काम करते हैं या हेवी मशीनरी के ऊपर काम करते हैं, वहाँ पे काम करते समय इंजीनियरिंग कंट्रोल प्रोवाइड करके आप ध्वनि की क्षमता कम कर सकते हैं। कुछ मशीन के ऊपर इंजीनियरिंग कंट्रोल प्रोवाइड करना पॉसिबल नहीं होता, तो उस समय हमें वहाँ पे PPE का प्रोविज़न करना चाहिए, जैसे कि Ear plug हो गया और Ear muff हो गया। मशीन के ऊपर अगर ज़्यादा नॉइज़ है तो डीबी मीटर या साउंड मीटर से हमें उस नॉइज़ को मेजर करना चाहिए, जैसे कि 85 डीबी के ऊपर नॉइज़ में 8 घंटे से ऊपर कार्य करना हमारे सेहत के लिए ठीक नहीं है, उसमें ईयरिंग लॉस के चांसेस ज़्यादा है।
अगर आप Ear plug use करते हो तो वो हमें 25 डीबी तक नॉइज़ रिडक्शन प्रोवाइड करता है। जैसे कि अगर सराउंडिंग में 85 डीबी तक का नॉइज़ है तो Ear plug पहनने के बाद आपको 55 डीबी तक साउंड ईयर होगा, जो आपके साउंड मीटर में डिस्प्ले होगा। Ear plug यूज़ करते समय आपको ये सावधानी बरतनी है कि आपको खुद का Ear plug यूज़ करना है, किसी ने दूसरे ने यूज़ किया हुआ Ear plug यूज़ नहीं करना है। डैमेज कंडीशन में होने वाला Ear plug आपको यूज़ नहीं करना है। Ear plug के ऊपर किसी प्रकार का कंटेमिनेशन है, केमिकल है, ऑयल है लगा हुआ, ऐसे प्रकार का Ear plug आपको यूज़ नहीं करना है। Ear plug एक इम्पोर्टेंट टाइप का पीपी है जो आपके ईयर प्रोटेक्शन करता है। इसे हमें ठीक से यूज़ करना है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे channel A C H S techno को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। धन्यवाद।